This video is sponsored by V-Guard.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Ki Baat news 24 पर इस नए नवेले लुक के साथ हाजिर हूं मैं Manak Gupta. Rashtra Ki Baat में आज एक बार फिर विधानसभा चुनाव पर बहस होगी। आपको पता ही है कल telangana में है मतदान का दिन, यानी वोटिंग का दिन। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे तीन तारीख को आएंगे। चार राज्यों में वोटिंग हो चुकी है, सिर्फ telangana बाकी है। चुनाव प्रचार आपको पता ही है कल थम चुका है। अब telangana में कौन कितना मजबूत है आज Rashtra Ki Baat में यह जानने की कोशिश करेंगे। आपको पता ही है telangana में kcr सबसे बड़े नेता वहां के माने जाते हैं, लेकिन इस बार congress ने कड़ी टक्कर kcr के सामने पेश की है। bjp भी एक थर्ड प्लेयर के रूप में खुद को वहां स्थापित करने की पुरजोर कोशिश कर रही है। bjp को कितनी कामयाबी मिलेगी इस पर भी आज Rashtra Ki Baat में बहस। एक बड़ी तस्वीर भी खींचेंगे क्योंकि तीन तारीख को अब नतीजों का दिन बहुत ज्यादा दूर नहीं है और कल वोटिंग के बाद शाम चार बजे से ही news 24 टुडे चाणक्य का एग्जिट पोल या स्टेट एनालिसिस कह ली, कह लीजिए वो भी आएगा। कल सारे चैनल अलग-अलग एजेंसियों के साथ अपने-अपने एग्जिट पोल के आंकड़े भी पेश करेंगे। और आपको पता ही है पिछले कुछ सालों का अगर रिकॉर्ड देखें तो एग्जिट पोल सारे अगर मिलाकर देखें तो कुल मिलाकर एक बड़ी तस्वीर जरूर समझ में आ जाती है कि कौन जीत रहा है। तो कल पता चल जाएगा तीन तारीख को नतीजे किसके पक्ष में आने वाले हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम सब पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज Rashtra Ki Baat में यह समझने की कोशिश करते हैं कि कल telangana में जब वोटिंग होगी वो वोट किसे पड़ने वाला है। दस साल से वहां पर kcr की सरकार है, टीआरएस जो कि अब brs हो चुका है उसकी सरकार आप, आपको पता ही है वहां चल रही है। तीन करोड़ से ज्यादा वहां मतदाता हैं, एक सौ उन्नीस विधानसभा सीटें हैं और यहां सत्रह लोकसभा सीटें भी हैं। तो telangana सिर्फ असेंबली इलेक्शन के लिए नहीं बल्कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए बहुत अहम हो जाता है। माना जाता है कि विधानसभा चुनाव में इकतीस सीटें ऐसी हैं जो एससी एसटी से प्रभावित हैं, यानी एससी एसटी वोट यहां निर्णायक भूमिका निभा सकता है। देखते हैं इस बार वो किसके पक्ष में जाएगा, लेकिन माना जाता है पिछड़े वर्ग का वोट ज्यादातर kcr के साथ है। माना जाता है कि 46.9% यानी सैंतालीस अड़तालीस परसेंट के आसपास पिछड़ा वोट kcr पिछले चुनाव में अपने साथ ले गए थे। अब congress और bjp kcr को चुनौती देने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन जैसे मैंने कहा telangana में मुकाबला kcr और congress के बीच ही होने वाला है। पिछले चुनाव का नतीजा, kcr ने जबरदस्त जीत हासिल की थी, एक सौ उन्नीस में से अट्ठासी सीटें जीती थी और दो हज़ार तेरह में एक सौ उन्नीस में से तिरसठ, सिक्सटी थ्री।
अब bjp उसके एंगल से देखें तो telangana का विधानसभा चुनाव भी हो सकता है bjp ज्यादा सीटें telangana में ना जीत पाए, लेकिन कितने परसेंट वोट जीत पाती है इस पर भी सबकी नजर होगी, क्योंकि दक्षिण में bjp कमजोर है। कर्नाटक के अलावा बाकी किसी राज्य में bjp की बड़ी उपस्थिति अभी तक नहीं है। आज यह भी पूछेंगे, क्या telangana के साथ साथ पूरे दक्षिण भारत में भी नरेंद्र मोदी की इस बार कड़ी परीक्षा होने वाली है? जल्दी से आपको पिछले चुनाव का नतीजा telangana का दिखा देता हूं, 2013 और 2018 का। मैंने brs का आपको बता दिया, 2018 में 88 सीटें kcr ने जीती थी 119 में से। लेकिन अगर congress की बात करें तो congress ने 19 सीटें जीती थी, 19 2018 में, यानी बहुत ज्यादा कड़ी टक्कर congress kcr को पिछले चुनाव में नहीं दे पाई थी। और 2013 में congress ने 21 सीटें जीती थी। अब मुस्लिम वोट बैंक माना जाता है कि telangana के चुनाव में बहुत ज्यादा अहम हो जाता है। मैंने कल भी आपको बताया था, एक बार फिर बता देता हूं, 40 विधानसभा सीटें ऐसी हैं telangana में जो कि मुस्लिम वोटर वहां पर डिसाइडिंग फैक्टर हो जाता है। और कुल मतदाता करीब 12-13% के आसपास telangana में माने जाते हैं, जो कि अच्छा खासा आंकड़ा है। अभी तक का जो रिकॉर्ड है वो ये कहता है कि 2014 से पहले मुस्लिम वोट congress की तरफ था, लेकिन kcr के सीन में आने के बाद, brs बनने के बाद मुस्लिम वोट kcr की तरफ शिफ्ट हो गया। और इस बार congress और kcr में जो लड़ाई है वो इस मुस्लिम वोट को लेकर भी है। अब kcr ने क्योंकि अपनी नीतियां ही कुछ ऐसी बनाई है, जैसे हमने पिछले कल और परसों के शो में भी चर्चा की थी, मुस्लिम आईटी पार्क बनाने की घोषणा कर देते हैं kcr. मुसलमानों के आरक्षण पर अलग बहस छिड़ी हुई है, इसीलिए ये योजनाएं मुस्लिम वोट को kcr की तरफ ले जाती हैं। इस बार उसकी भी अग्नि परीक्षा होगी।
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
40 सीटें जैसे मैंने बताया, मुस्लिम वोट यहां पर निर्णायक हो सकता है। 29 सीटें ऐसी हैं असेंबली इलेक्शन में telangana की जहां 15% से ज्यादा मुसलमान हैं। और हैदराबाद आपको पता ही है, जहां से asaduddin owaisi खुद सांसद चुनकर आते हैं बार बार, वहां की 7 सीटों पर मुस्लिम वोट की जो आबादी है, मुसलमानों की आबादी 50% है।
इस बार एआईएमआईएम brs के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है और सात सीटों पर एआईएमआईएम एक छत्र राज है उसका। कुल नौ सीटों पर लड़ रही है वैसे एआईएमआईएम, लेकिन हैदराबाद की सात सीटों पर माना जाता है कि एआईएमआईएम के सामने, asaduddin owaisi के सामने कोई चुनौती पेश नहीं कर पाता। अब क्योंकि telangana की बात हो रही है, यह आखिरी चुनाव है विधानसभा का लोकसभा चुनाव से पहले, इसीलिए अगर यहां मुस्लिम वोट की लड़ाई brs और congress के बीच बड़ी दिलचस्प हो जाती है। जो भी ये लड़ाई जीतेगा, माना जाता है कि 2024 के चुनाव में उसे मुस्लिम वोट मिल सकता है। एक संदेश telangana से यह भी जाएगा कि मुसलमान किसकी तरफ जा रहा है। अगर 2024 के लिहाज से देखें, एक दो आंकड़े आपको दिखा देता हूं, उसके बाद बहस शुरू करेंगे। लोकसभा चुनाव में करीब बानवे सीटें ऐसी हैं जहां 20 परसेंट से ज्यादा मुस्लिम वोटर हैं, 92। और congress इस बार अगर अपने आप को दोबारा bjp के सामने मजबूती से खड़ा करना चाहती है तो उसे मुस्लिम वोट को अपनी तरफ करना ही पड़ेगा। इन बानवे सीट्स पर सबकी नजरें होंगी, स्थानीय पार्टियों की भी होंगी और congress पार्टी की भी होगी। अब कुछ और सीटें का सीटों का थोड़ा आपको आंकड़ा दिखा देता हूं। लोकसभा चुनाव के लिहाज से देखिएगा, कुल 16 सीटें ऐसी मानी जाती हैं लोकसभा में जहां 50 प्रतिशत से ज्यादा मुस्लिम वोट है। फिर 11 सीटें ऐसी हैं जहां 41 से 50 फीसदी मुस्लिम है। 24 सीटें ऐसी हैं जहां 31 से 40 परसेंट मुस्लिम है और 41 सीटें ऐसी हैं जहां 21 से लेकर 30 प्रतिशत तक मुस्लिम वोटर हैं। थोड़ा सा आपको समझाने के लिए कि ये स्थानीय दल और congress किन किन सीटों पर आमने सामने हो सकते हैं मुस्लिम वोट के लिए। जल्दी से एक और आंकड़ा बड़ा दिलचस्प है, देश के किस राज्य में मुसलमानों की कितनी फीसदी आबादी है। सबसे आपको पता ही होगा जम्मू कश्मीर है जहां माना जाता है कि अड़सठ फीसदी के आसपास मुस्लिम रहते हैं। फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल का नंबर आता है, 27 परसेंट वहां मुस्लिम है। केरल जहां 26 परसेंट के आसपास मुसलमान आबादी है। फिर यूपी का नंबर आता है जो कि इस बार लोकसभा चुनाव में आपको पता है बहुत अहम होने वाला है। यूपी में करीब 19-20 परसेंट मुस्लिम आबादी रहती है। बिहार में यह 17 परसेंट के आसपास है और उसके बाद फिर उत्तराखंड, दिल्ली और कर्नाटक का नंबर आता है। तो चलिए अब Rashtra Ki Baat में आज का सवाल जल्दी से आपको दिखा देते हैं। आपकी स्क्रीन पर आ रहा है आज का सवाल। Rashtra Ki Baat में आज पूछेंगे, कल चुनाव में किसे पड़ेंगे वोट? और दूसरा, मुस्लिम वोटर इस बार किसे जिताएगा? सिर्फ telangana नहीं बल्कि 2024।
This video is sponsored by V-Guard.